नमस्कार दोस्तों, Pearl Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। हमने चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की एक सीरीज स्टार्ट की हुई है जिसमें सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो आपके PREVIOUS YEAR एग्जाम्स में आए हुए हैं। तो क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज परसेंटेज का लेक्चर नंबर 4 हम सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। खाद्य तेल के मूल्य में 25% वृद्धि होती है। अपने बजट को बनाए रखने के लिए सुषमा इस तेल के उपभोग में 20% की कमी करती है। खाद्य तेलों के कारण व्यय में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? देखो प्राइस इंक्रीज हो गया, पहले परसेंटेज कितनी थी 25%, इसको लिखते हैं 1/4, और दूसरी परसेंटेज क्या है 20%, इसको लिखते हैं 1/5। तो प्राइस बढ़ गया तो 25%, मतलब पहले प्राइस 4 था, अभी कितना हो गया 5 हो गया, एक बढ़ गया, 4 पे 1 का इंक्रीमेंट हो गया। उसके बाद बोलता है कि क्वांटिटी में 20% की कमी कर दी उसने, तो पहले 5 थी, अभी कितनी कर दी 4, 5 में 1 की कमी कर दे, तो उसका एक्सपेंडिचर कितना होगा, खर्चा कितना होगा। देखो प्राइस में क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करते हैं तो खर्चा आ जाता है, 20 रुपये खर्च हो रहे थे और अभी कितने खर्च हो रहे हैं, अभी भी 20 खर्च हो रहे हैं। तो यही पूछ रहे हैं कि खाद्य तेल के कारण व्यय में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। देखो पहले भी 20 रुपये खर्च हो रहे थे, आज भी 20 रुपये खर्च हो रहे हैं, तो कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, 0% की वृद्धि हुई, कोई वृद्धि ही नहीं हुई। तो इस क्वेश्चन का पहला वाला आंसर हो जाएगा 0%। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक संख्या को 10% कम किया जाता है और परिणामी संख्या को फिर 20% कम किया जाता है, तो अंत में कमी का प्रतिशत क्या होगा। देखो ये सक्सेसिव डिस्काउंट का क्वेश्चन है। डिस्काउंट में क्या नेगेटिव टर्म होती है तो माइनस हो जाता है, दोनों परसेंटेज माइनस हो जाएंगे। यही क्वेश्चन कंपाउंड इंटरेस्ट का होता तो ये पॉजिटिव हो जाता। एरिया इंक्रीज डिक्रीज या आपका पॉपुलेशन इंक्रीज, ये सारे क्वेश्चन इसी तरह से होते हैं। या फिर आपके रेट में डेप्रिसिएशन हो रहा है, तो दोनों परसेंटेज को मैं लिखता हूँ। 10% का मतलब होता है 1/10 और 20% का मतलब होता है 1/5। तो पहले क्या हुआ कि 10% कम हो गया। 10% कम होने का मतलब क्या है कि फर्स्ट वैल्यू थी 10 और दूसरी वैल्यू 1 कम होगी, 10 पे 1 की कमी होगी तो 9 हो गया। दूसरा प्रतिशत कितना कम हुआ 20%, उसका मतलब क्या है 5 में 1 की कमी होगी, तो पहले 5 था अभी कितना हो गया 4, तो ये कितना हो गया 10 पंजे 50 और 9 चौक 36। तो कितने प्रतिशत की कमी होगी? ये प्रतिशत निकालने के लिए आपको चौदह बटे पचास गुणा सौ करना पड़ेगा, तो यहाँ से 28% आ गया। आप यहाँ से डायरेक्ट भी बता सकते थे, 50 पे अगर 14 की कमी है तो 50 को मैं 100 बना लेता हूँ गुणा 2 करके, तो इसमें भी 2 का गुणा करनी पड़ेगी, तो 100 पे कितने की कमी होगी 28 की, तो डायरेक्टली मैं बोल सकता हूँ कि 28% की कमी होगी। तो इन दोनों प्रतिशत को 10 और 20 को एक साथ लेंगे तो 28 आ जाएगा। या तो इस मेथड से कर लो, या फिर दूसरा मेथड इस तरह है कि 10% की कमी हुई, 20% की कमी हुई, और माइनस में जाता है 10 गुणा बीस बटे सौ। ये फॉर्मूला होता है ए प्लस बी माइनस में ए बी बटे सौ। तो ये कितना हो गया, ये 30 हो गया और माइनस में ये दोनों जीरो कैंसिल हो गए, यहाँ से बचा 2, तो 30 में से 2 गए 28। ऐसे भी निकाल सकते हो, ये मेथड भी अच्छा है, जैसा आपको अच्छा लगता है उस तरह से कर लो। तो इस क्वेश्चन का चौथा वाला आंसर हो जाएगा 28%। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
120 मशीनी पुर्जों की मोटर में 5 प्रतिशत पुर्जे खराब है। 80 मशीनी पुर्जे की दूसरी मोटर में 10 प्रतिशत पुर्जे खराब थे। दोनों मोटरों को मिलाकर खराब मशीनी पुर्जे का प्रतिशत कितना था? देखो, एक मशीन में थे 120 पुर्जे थे, उसका 5 प्रतिशत खराब थे, तो 120 का 5 प्रतिशत बारह पंजे साठ, डायरेक्टली आप लिख सकते हो छः आ गया। एक दूसरी मशीन थी उसमें 80 पुर्जे थे, उसका 10 प्रतिशत खराब थे, तो 80 का 10 प्रतिशत कितना हो गया? 8। तो 14 टोटल पुर्जे खराब थे दोनों मशीनों को मिला के, दोनों मशीनों को मिला के प्रतिशत पूछ रहे हैं, तो 14 खराब थे और 120 और 80 को जोड़ लेंगे, टोटल कितने थे? टोटल तो 200 थे ना, 120 और 80 जोड़ेंगे तो 200 पुर्जे थे, तो चौदह बटे दो सौ आ गया, गुणा हो गया 100, 100 से 200 गया दो बार और 2 से हो गया 14 सात बार, तो 7 प्रतिशत हो गया जो पुर्जे खराब थे। अब इसमें आपको ये करने की भी जरूरत नहीं थी, आपको क्या सीधा देखना था कि 200 में 14 वैल्यू थी तो 100 में कितनी होगी? 7। अगर 200 का आधा करोगे तो 14 का भी आधा करना पड़ेगा, तो 7 प्रतिशत वैल्यू आ गई इसकी। तो इस क्वेश्चन का पहला वाला आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। 50 छात्रों की कक्षा में औसतन 70 प्रतिशत अंक प्राप्त किए गए। प्रथम 25 छात्रों ने औसतन 7 प्रतिशत अंक प्राप्त किए और 24 छात्रों ने औसतन 80 प्रतिशत अंक प्राप्त किए। अंतिम छात्र ने कितने अंक प्राप्त किए? देखो, या तो आप basic मेथड से कर लो कि 50 छात्र थे उनके 70 प्रतिशत मार्क्स आए, ये किसके बराबर हो गए? ये टोटल निकाल लिया आपने, तो टोटल क्या होगा? 25 छात्रों के 60 प्रतिशत आए प्लस 24 जो और थे छात्र उनके कितने 80 प्रतिशत आए, तो एक छात्र बचा उसके मान लेता हूँ मैं एक्स प्रतिशत आए। इसको सॉल्व कर लो और यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लो। एक तरीका तो आपका ये है, basic मेथड है, बट आपको पेपर में इतनी कैलकुलेशन नहीं करनी है, आपको बहुत सिंपल वे में करना है कि देखो 50 छात्र थे, लिखना भी नहीं है, सिर्फ आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ। 50 छात्रों की 70 प्रतिशत थी एवरेज, इसका मतलब क्या, 50 में हर बच्चे की एवरेज 70 प्रतिशत थी। पर हुआ क्या, इसने तीन पार्ट किए इसके, तो पहले जो पार्ट था वो 25 बच्चों का था, उसमें क्या थी परसेंटेज, जो एवरेज थी वो थी 60 प्रतिशत। इसका मतलब क्या हुआ, 70 थी पर उन्होंने सिर्फ 60 दी, इसका मतलब 10 कम दी उन्होंने, तो माइनस टेन परसेंट आ गए इधर से, और एक बच्चे ने माइनस टेन दिया, एक बच्चे ने 10 प्रतिशत कम योगदान रहा, तो 25 बच्चों का कितना हो गया, माइनस का 250 परसेंट हो गया। उसके बाद 24 बच्चे और थे, उनका प्रतिशत था 80 प्रतिशत, इसका मतलब इन्होंने 10 का ज़्यादा योगदान दिया, आना तो 70 ही चाहिए था, एवरेज वैल्यू 70 थी तो सबकी 70 होनी चाहिए थी, पर इन्होंने 80 दिया तो इन्होंने 10 फालतू दिया, तो एक बच्चे ने 10 फालतू दिया तो 24 बच्चों ने कितना फालतू दिया, 240 परसेंट ज़्यादा दिया। तो इन दोनों का इफेक्टिव देख लेते कितना बचा, माइनस का 10 प्रतिशत। अब जो तीसरा वाला बच्चा बचा हुआ है जिसकी ये परसेंटेज पूछ रहा है, तो ये सिर्फ जो अकेला बच्चा बचा हुआ है इसने कितना योगदान दिया होगा कि 10 प्रतिशत को भी इक्वलाइज कर ले और अपनी परसेंट को भी 70 परसेंट कर ले, तो उसको देना पड़ा होगा 70 परसेंट, तो इसलिए क्योंकि एवरेज 70 परसेंट था।
और, और दस प्रतिशत और देना पड़ा होगा इस माइनस दस को खत्म करने के लिए, इसका जो कमी पड़ गई थी उसको पूरी करने के लिए। तो जो एक बच्चा था अकेला उसका प्रतिशत कितना हुआ? अस्सी प्रतिशत। और ये आपको देखने में ऐसा लग रहा है, एक बार इसको आप अच्छे से समझ जाओगे तो आप चुटकियों में इस क्वेश्चन का आंसर निकाल दोगे। तो अंतिम छात्र के प्रतिशत कितना हुआ? अस्सी प्रतिशत। तो इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा? तीसरा वाला इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आपको ये समझ नहीं आया तो मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, मैं इसको दोबारा समझा दूंगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी संख्या को बीस प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है, मूल संख्या पर वापस आने के लिए बढ़ी हुई संख्या को कितने प्रतिशत कम किया जाना चाहिए? देखो मूल संख्या थी सौ, बीस प्रतिशत बढ़ा दिया इसको, तो ये कितनी हो गई? एक सौ बीस। अब वापस कहाँ जाना है इसको? सौ पे ही जाना है, तो कितना कम करना पड़ेगा? बीस कम करना पड़ेगा। और कितने में से कम करना पड़ेगा? एक सौ बीस में से। तो अब जो कमी पहले जो बढ़ा था वो सौ पे बढ़ा था, पर जो अब कम होगा वो एक सौ बीस पे होगा, ना कि सौ पे। तो बीस बटे एक सौ बीस करना पड़ेगा और इसको हम परसेंटेज के फॉर्म में लिखेंगे तो इंटू हंड्रेड, बीस छिक्के एक सौ बीस और सौ बटे छः आ गया। सौ बटे छः को हम लिखते हैं सोलह से ही दो बटे तीन परसेंट। तो अगर आपने बीस प्रतिशत बढ़ाया है और वापस से वही वैल्यू लाना है तो सोलह से ही दो बटे तीन परसेंट कम करना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन का तीसरा वाला आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नौ सौ अधिकतम अंकों में से ए ने एक विषय में बहत्तर प्रतिशत अंक प्राप्त किए और दूसरे विषय में अधिकतम सात सौ अंकों में से अस्सी प्रतिशत अंक प्राप्त किए। यदि परिणाम दोनों विषयों की सम्मिलित प्रतिशतता पर आधारित हो तो बताइए सम्मिलित प्रतिशतता क्या है। देखो ए ने क्या किया, जो 900 मार्क्स का एक सब्जेक्ट था उसमें बहत्तर प्रतिशत मार्क्स लाए, तो 900 का बहत्तर प्रतिशत आप निकालोगे तो ये आ जाएगा 648। उसके बाद जो दूसरा विषय था वो था 700 अंकों का, मैक्सिमम मार्क्स उसमें 700 थे, उसमें इसने 80 प्रतिशत मार्क्स प्राप्त किए, तो 700 का 80 प्रतिशत आप निकालोगे, आठ सत्ते छप्पन, ये हो गया 560। अब ये कंबाइंड पूछ रहा है दोनों सब्जेक्ट में, तो 648 और 560 को जोड़ देंगे, ये आ जाएगा 1208। और टोटल कितने मार्क्स थे मैक्सिमम, तो 900 और 700 को जोड़ देंगे, तो 900 और 700 कितने हो गए? 1600, तो बटे में आ गए 1600, और परसेंटेज में करना है इसलिए गुणा में हो गए 100, दोनों जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गई, 16 से इसमें भाग दे देंगे, ये आ जाएगा पिछहत्तर दशमलव पाँच परसेंट। तो इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा? पहला वाला इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी व्यापारी की आय एक वर्ष में पच्चीस प्रतिशत बढ़ जाती है और अगले वर्ष चार प्रतिशत घट जाती है। इस प्रकार पांच वर्ष पश्चात उसकी कुल आय बहत्तर हजार रुपये होगी, उसकी वर्तमान आय कितनी होगी? देखो दो परसेंटेज दे रखी है, मैं परसेंटेज लिखता हूँ सिर्फ आपको समझाने के लिए, आपको क्वेश्चन करते टाइम परसेंटेज का लिखने का कोई मतलब नहीं है। और चार परसेंट की वैल्यू होती है एक बटे पच्चीस। पहले साल में क्या हुआ, पच्चीस प्रतिशत बढ़ गई, पच्चीस प्रतिशत बढ़ गई, इसका मतलब क्या हुआ, वैल्यू चार से एक बढ़ गई, तो चार से हो गई पाँच। ये फर्स्ट ईयर का था। सेकेंड ईयर में क्या हुआ, चार प्रतिशत घट गई, तो चार प्रतिशत घटने का मतलब क्या है, पहले वैल्यू थी पच्चीस और अब एक कम हो गई, तो पच्चीस से एक कम किया तो ये होगी चौबीस।
सेकेंड ईयर में। थर्ड ईयर में क्या, फिर फोर से फाइव हो गई। फोर्थ ईयर में फिर ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फोर हो गई और फिफ्थ ईयर में फोर से फिर फाइव हो गई। अभी ये जो वैल्यू आएगी ये इनिशियल आएगी और ये फाइनल आएगी। पर देखो आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई करने लग जाओ वो कोई समझदारी नहीं है, ये रेशियो की वैल्यू है। तो सबसे पहले जो कॉमन चीज़ है उनको हटा लेते हैं। देखो पाँच और पाँच कितना हो गया, पच्चीस, इधर से पच्चीस हटा दिया। उसके बाद फिर पाँच बचा, इससे ये पच्चीस पाँच बार चला गया। इसके बाद चार से चौबीस गए छः बार और इस चार से ये चौबीस गए छः बार। फिर दो से काट लेते, दो से ये चार गए दो बार और ये दो से छः गए तीन बार। तो इधर आ गया पाँच दूनी दस और इधर बचा छः तीन अठारह। तो इधर वैल्यू आई दस और इधर वैल्यू आई अठारह। ये क्या कह रहा है, पाँच वर्ष पश्चात बहत्तर हजार होगी कीमत। तो अठारह को बहत्तर हजार करना है मेरे को। तो अठारह को बहत्तर हजार कैसे कर सकते हैं, चार हजार से गुणा कर दें तो बहत्तर हजार हो जाएगा। तो दस में भी फिर चार हजार से गुणा करनी होगी। तो दस में चार हजार से गुणा करी तो ये आ गया चालीस हजार। कि पाँच साल पहले कितनी आई थी उसकी, चालीस हजार। तो इस क्वेश्चन का कौन सा आंसर हो जाएगा, तीसरा वाला आंसर हो जाएगा चालीस हजार। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक दशमलव पाँच मीटर लंबी एक लाइन को गलती से एक दशमलव पाँच पाँच मीटर मापा गया, त्रुटि प्रतिशत का मान क्या होगा। देखो जो गलती हुई वो कितनी गलती हुई, 1.55 नाप दिया गलती से, जबकि नापना कितना था 1.5। त्रुटि प्रतिशत हमेशा उस वैल्यू से निकालते हैं जो एक्चुअल में वैल्यू है। तो वो लेंथ उसकी बढ़ थोड़ी गई थी, उसने गलत नाप दिया, इसका मतलब ये थोड़ी कि लेंथ बढ़ गई, एक्चुअल वैल्यू तो उसकी डेढ़ मीटर ही थी ना। तो बटे में लिखेंगे डेढ़ और गुणा करेंगे सौ से, और 1.55 से 1.5 जाएगा तो ये बचेगा 0.05 और बटे में आ गया 1.50 और गुणा में आ गया 100। ये पॉइंट हटाएंगे तो नीचे वाला पॉइंट हटा देंगे तो ऊपर बचा पाँच और नीचे बचा डेढ़ सौ और गुणा में आ गया सौ। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल होगी, पाँच से पंद्रह जाएगा तीन बार और तीन से दस को भाग देंगे तो तीन सही एक बटे तीन परसेंट आ गया। तो इस क्वेश्चन का तीसरा वाला आंसर हो जाएगा तीन सही एक बटे तीन परसेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक लड़का प्रश्न, ये प्रश्न था यहाँ से स्टार्ट हुआ, एक बटे चार और एक बटे पाँच के योग को एक में से घटाएं और उत्तर दशमलव में दे, और तो इसका जो उत्तर दिया उसने जीरो दशमलव चार पाँच देता है, तो उसके उत्तर में त्रुटि की प्रतिशतता बताओ। तो एक बटे चार को पहले तो एक बटे पाँच से जोड़ा, तो इन दोनों को जोड़ा तो ये हो गया पाँच एकम पाँच और चार नौ बटे पाँच चौक बीस, तो नौ बटे बीस आ गया। और फिर उसके बाद एक में से घटाया नौ बटे बीस को, तो घटाने पे क्या वैल्यू आई बीस और इधर नौ, बीस में से नौ गए ग्यारह बटे बीस। और आंसर उसने क्या लिखा, आंसर लिखा उसने जीरो दशमलव चार पाँच, और हमारे हिसाब से कितना आंसर आ रहा है ग्यारह बटे बीस। इसको बराबर करने के लिए क्या करना है, इसको ग्यारह मान लो और बीस की गुणा कर लो जीरो पॉइंट फोर फाइव में, तो बीस की इसमें गुणा करोगे ये आ जाएगा नौ। तो अभी हमको परसेंटेज निकालनी है कि इसमें जो एरर हुआ है उसकी परसेंटेज बताओ। तो एरर कितना हुआ है, दो का एरर हुआ है, और एक्चुअल वैल्यू क्या है? ग्यारह है, नौ नहीं है, नौ तो गलत वैल्यू लिखी उसने, एक्चुअल वैल्यू ग्यारह है, तो दो बटे ग्यारह करेंगे और इसको परसेंटेज करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दो सौ बटे ग्यारह परसेंट। तो इस क्वेश्चन का कौन सा आंसर हो जाएगा? फोर्थ वाला आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रवि सूर्या से बारह साल छोटा है। रवि की आयु उसकी और सूर्या की आयु के योग का चालीस प्रतिशत है। आज से नौ वर्ष बाद सूर्या की आयु क्या होगी? ये कंडीशन दे रहा है कि रवि की आयु, मैंने आर मान लिया रवि की आयु, उसकी और सूर्या की आयु, तो रवि की आयु और सूर्या की आयु को दोनों को जोड़ के योग कह रहा है, योग और उसका चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत का मतलब होता है दो बटे पाँच, इसके बराबर है। पाँच को इधर ले आएंगे तो ये पाँच आर आ गया और इधर दो आर प्लस दो एस हो गया। दो आर को इधर लेके आएंगे, पाँच में से दो गया तो ये बचा तीन आर बराबर दो एस। तो आर की वैल्यू कितनी होगी? दो, और एस की वैल्यू आ गई तीन। तो आर और एस की जो रेशियो की वैल्यू है कि आर की वैल्यू दो हो गई और एस की वैल्यू तीन आ गई। ये रेशियो, ये एक्चुअल वैल्यू नहीं है। एक्चुअल वैल्यू कैसे निकालेंगे? ये कह रहा है कि रवि सूर्या से बारह साल छोटा है, यहाँ पे कितना छोटा दिख रहा है? यहाँ पे सिर्फ एक साल छोटा दिख रहा है, तो इसको बारह करना पड़ेगा। तो एक में अगर बारह से गुणा करेंगे तो दो में भी बारह से गुणा करनी होगी, इधर भी बारह से गुणा करनी होगी। तो रवि की एज कितनी आ गई? चौबीस, और सूर्या की एज कितनी आ गई? छत्तीस। तो अब ये नौ वर्ष बाद पूछ रहा है सूर्या की एज, तो नौ वर्ष बाद, तो इसमें नौ वर्ष और जोड़ देते हैं, छत्तीस और नौ कितने हो गए? पैंतालीस। तो सूर्या की एज नौ वर्ष बाद हो जाएगी पैंतालीस। इस क्वेश्चन का चौथा वाला आंसर है पैंतालीस वर्ष। मैं आशा करता हूँ इस लेक्चर में आपको सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। फिर भी अगर किसी क्वेश्चन में डाउट रह जाता है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। और इस तरह की वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है या मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आता है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।